अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मेरा नाम है Abid Sohail और मैं welcome करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो स्टूडेंट, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था Future Indefinite स्टार्ट किया था, उसके हमने उर्दू की पहचान, वर्ब और हेल्पिंग वर्ब कौन से इस्तेमाल होती है, फार्मूला क्या है और उसके हमने एफर्मेटिव, पॉजिटिव, सिंपल फ़िक्रे सेंटेंस किस तरह बनते हैं, उनका फार्मूला और एग्जाम्पल पढ़े थे। तो आज Future Indefinite tense के हम नेगेटिव नफ़ी फ़िक्रे या इंट्रोगेटिव सवालिया फ़िक्रे कैसे बनेंगे, उनका फार्मूला क्या है और उनके एग्जाम्पल का क्या है। तो मैं सिर्फ स्टूडेंट आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखें तो आपको सही सही समझ आ जाए। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। नफ़ी नेगेटिव फ़िक्रे किस तरह बनेंगे Future Indefinite tense के। इस tense के नफ़ी फ़िक्रे बनाने के लिए दर्ज ज़ैल कुली के मुताबिक इमदादी फ़ेल शेल या विल के फ़ौरन बाद नोट लगाया जाता है। जी स्टूडेंट, इसके इसमें क्या होगा कि सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट जब हेल्पिंग वर्ब हम लगाते थे तो हेल्पिंग वर्ब के बाद डायरेक्ट हम नोट लगाएंगे तो हमारे पास नफ़ी नेगेटिव बन जाएगा। शेल विल का इस्तेमाल भी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है, जिसको नहीं पता उनके लिए मैं लास्ट में लिंक दे दूँगा, वहाँ वहाँ से जाके Future Indefinite tense पढ़ ले। तो हम शेल will हमने कहा था किसके साथ लगाते हैं, उसके बाद हम फ़ौरन नॉट लगाएंगे तो हमारे पास नफ़ी नेगेटिव फ़िक्रा बन जाएगा। तो स्टूडेंट ये इसका एग्जांपल है हमारे पास। तो सबसे पहले हमारे पास आता है सब्जेक्ट के सब्जेक्ट फार्मूले में सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब will या शेल इस्तेमाल होगा, उसके बाद फ़ौरन बाद जब हम नोट लगाएंगे तो ये फ़िक्रा हमारे पास क्या बन जाएगा, नफ़ी नेगेटिव फ़िक्रा Future Indefinite tense का। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो मैं हमने पहले पढ़ा था पहले वीडियो में, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। तो इसके कुछ एग्जांपल्स हैं वो आ, मैं आपको पढ़ाता हूँ तो आपको सही क्लियर हो जाएगा स्टूडेंट। तो स्टूडेंट पढ़ते हैं, इसके कुछ एग्जाम्पल है। सबसे पहला है इसमें मैं झूठ नहीं बोलूँगा। तो उर्दू की पहचान भी हमने पढ़ी थी कि गा गे गी आएगा तो ये उर्दू की पहचान है Future Indefinite tense की। तो इंग्लिश में क्या होगा, I shall not tell a lie. I हमारे पास सब्जेक्ट आ गया, हमने कहा था कि आई या वी जब आएगा तो उनके साथ शेल लगेगा, बाकी जितनी भी चीज़ वाहिद जमा जो भी हो विल लगेगा। तो आई आया, हमने शेल लगाया, हेल्पिंग वर्ब नोट लगाया, हमने नफ़ी बनाने के लिए नोट लग गया। उसके बाद टेल हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अ लाई हमारे पास ऑब्जेक्ट आ गया। तो ये पूरा sentence in future indefinite tense का नेगेटिव सेंटेंस है हमारे पास। तो सेकंड एग्जाम्पल है हमारे पास, अली अपने जुर्म का एतराफ़ नहीं करेगा। अली अपने जुर्म का एतराफ़ नहीं करेगा।
तो हमारे पास गा आ गया लास्ट में, तो ये उर्दू की पहचान है हमारे पास। तो इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? Ali will not confess his crime. Ali हमारे पास सब्जेक्ट, विल लग गया हमारे पास हेल्पिंग वर्ब, नॉट लगाया हमने नफ़ी बनाने के लिए, कन्फेस हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हिज क्राइम हमारे पास ऑब्जेक्ट। तो ये पूरा फ़िक्रा हमारे पास बन गया Future Indefinite tense का नेगेटिव नफ़ी फ़िक्रा, नफ़ी सेंटेंस या नेगेटिव सेंटेंस बन गया। तो थर्ड एग्जांपल है हमारे पास, हम उनकी मदद नहीं करेंगे। तो ये आ गया लास्ट में, तो ये हमारे पास Future Indefinite tense बन गया। तो उसके बाद इंग्लिश क्या होगा हमारे पास? We shall not help them. तो वी हमारे पास आ गया सब्जेक्ट, शेल लग गया हमारे पास हेल्पिंग वर्ब, नॉट लग गया हमारे पास नफ़ी बनाने के लिए, नेगेटिव बनाने के लिए, और हेल्प हमारे पास बन गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और देम हमारे पास ऑब्जेक्ट। तो ये पूरा फॉर्म सेंटेंस हमारे पास क्या बना? Future Indefinite tense का नफ़ी या नेगेटिव सेंटेंस बन गया है स्टूडेंट। तो आपको मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया होगा उसका इसका फार्मूला नफ़ी नेगेटिव का, और इसके एग्जांपल भी मैंने आपको समझाई। तो चलते आगे के स्टूडेंट, हम Future Indefinite tense का सवालिया जो होगा, इंट्रोगेटिव फ़िक्रा जो होगा वो कैसे बनाएंगे। तो स्टूडेंट चलते आगे। तो स्टूडेंट पढ़ते हैं कि सवालिया इंट्रोगेटिव फ़िक्रा Future Indefinite का कैसे बनेगा। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं, सवालिया फ़िक्रे बनाने के लिए दर्ज ज़ैल कुलिये के मुताबिक इमदादी फ़ेल जो होगा वो सब्जेक्ट से पहले लग जाएगा। जी स्टूडेंट, पिछले जितने भी हमने उसका पॉजिटिव फ़िक्रे, मुस्बत फ़िक्रे, अफर्मेटिव फ़िक्रे पढ़े, उसमें सब्जेक्ट पहले आता था। अभी जो अभी हमने नेगेटिव पढ़ा उसमें भी सब्जेक्ट पहले आता था। लेकिन इन इंट्रोगेटिव में क्या होगा कि हेल्पिंग वर्ब पहले आएगा, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ये बन गया इसका फार्मूला। स्टूडेंट इसमें क्या करेंगे कि हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट में लगाएंगे विल या शेल, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, और उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, और उसके बाद ऑब्जेक्ट। स्टूडेंट मैं इसके एग्जांपल पढ़ाता हूँ तो आपको सही क्लियर हो जाएगा। स्टूडेंट स्टूडेंट इसकी एग्जांपल है कुछ हमारे पास। सबसे पहला है, क्या तुम बड़ों की इज़्ज़त करोगे? तो ये आ गया हमारे पास उर्दू की पहचान। इंग्लिश में will you respect the elders. Will हमारे पास लग गया हेल्पिंग वर्ब, यू हमारे पास लग गया सब्जेक्ट, रिस्पेक्ट हमारे पास लग गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, दी एल्डर्स हमारे पास क्या लगा? ऑब्जेक्ट। तो ये बन गया हमारे पास Future Indefinite tense का इंट्रोगेटिव सेंटेंस या फिक्रा। सेकंड एग्जांपल है हमारे पास, क्या वो अपनी पढ़ाई जारी रखेगी? गी आ गया हमारे पास। तो इंग्लिश में क्या होगा? Will she continue her studies. तो विल हमारे पास हेल्पिंग वर्ब लग गया, शी हमारे पास आ गया सब्जेक्ट, कंटिन्यू हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई स्टूडेंट, हर स्टडीज़ हमारे पास ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये फिक्र हमारे पास बन गया Future Indefinite tense का इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन गया। तो थर्ड एग्जांपल है स्टूडेंट हमारे पास, क्या वो अपना वादा पूरा करेगी?
करेगा सॉरी। तो गा हमारे पास उर्दू में पहचान आ गया इसका। इंग्लिश में क्या होगा? Will he fulfil his promise. तो विल हमारे पास क्या बना? विल हमारे पास हेल्पिंग वर्ब आ गया, ही हमारे पास आ गया सब्जेक्ट, फुलफिल हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और हिज प्रॉमिस हमारे पास आया ऑब्जेक्ट। तो ये पूरा फिक्रा हमारे पास बना Future indefinite tense का interrogative formula, interrogative interrogative sentence sorry. तो ये आज हमने आज दो Future indefinite tense के Negative फ़िक्रे किस तरह बनते हैं, फार्मूला भी पढ़ा, एग्जाम्पल भी पढ़े, और अभी हमने पढ़ा इंट्रोगेटिव फ़िक्रा किस तरह बनेगा उसका फार्मूला, और मैंने आपको एग्जाम्पल भी पढ़ा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको स्टूडेंट समझ आ गया होगा। तो मुझे दो इजाज़त स्टूडेंट, अगले क्लास में मिलते हैं। आपसे मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक वक्तन फ़वक्तन पहुँचती रहे। स्टूडेंट अल्लाह हाफिज़, मुझे दो इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह आपको खुश रखे।